हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की तेरहवीं किस्त की ऑफिशियल डेट आ चुकी है। कल यानी 27 फरवरी 2023 को दोपहर एक बजे प्रधानमंत्री जी द्वारा 8 करोड़ pm kisan लाभार्थियों को तेरहवीं किस्त की धनराशि उनके बैंक खातों में भेजी जाएगी और यहां पर कल प्रधानमंत्री के द्वारा किसानों से वार्तालाप भी किया जाएगा। आप लोग इस कार्यक्रम में अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अभी तक कुल चौदह हजार एक सौ छियालीस लोग यहां पर रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं। तो दोस्तों, यहां पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसके बारे में मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप इस वेबसाइट पर आएंगे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर आने के बाद दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि कल 8 करोड़ लोगों को तेरहवीं किस्त की राशि दी जाने वाली है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है रजिस्टर करें, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों, आप जैसा कि यहाँ पर इवेंट का नाम देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पर लिखा है माननीय पीएम द्वारा pm kisan 13वीं किस्त जारी। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे, फिर ओटीपी भेजें पर क्लिक करेंगे, इसको आप ओके करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, आप उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करेंगे, फिर दर्ज या सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपकी डिटेल यहाँ पर ओपन हो जाएगी, अगर आपने पहले इस पर रजिस्ट्रेशन किया होगा। इसके बाद दोस्तों आप नीचे रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा आ चुका है रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, आप इसे ओके कर देंगे। तो दोस्तों कल आप लोगों के खाते में दोपहर एक बजे तेरहवीं किस्त की राशि आ जाएगी। हो सकता है कुछ किसानों के खाते में एक बजे राशि ना आ पाए, तो आप लोग परेशान ना हो, आप लोग एक से दो दिन का इंतजार करें। सभी के खातों में धीरे धीरे करके किसान सम्मान निधि की राशि भेज दी जाएगी। बस आप लोग इस बात का ध्यान रखें कि आप लोगों की केवाईसी कंप्लीट होनी चाहिए और साथ में आपकी लैंड सीडिंग भी होनी चाहिए। जिन लोगों की लैंड सीडिंग नहीं है उनकी किस्त नहीं भेजी जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी इस प्रोग्राम में हिस्सा ले सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।